Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं नीलम। क्रिसमस आ रहा है और आज हम बना रहे हैं क्रिसमस स्पेशल कलकल। कलकल जो है ट्रेडिशनली गोवा का बहुत ही फेमस स्नैक है जो क्रिसमस पर बनाया जाता है। तो चलिए, मैंने सोचा आज आपके साथ इसकी रेसिपी शेयर करूं। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है और इसको हम बिना अंडे के बनाएंगे। तो चलिए देखते हैं इसको किस तरह से बनाया जाता है। सबसे पहले एक कप मैदा लिया है मैंने। इसके बाद में मैं इसमें ऐड करूँगी वन फोर्थ कप सूजी, जिसको सेमोलिना भी बोलते हैं। इसमें डालूँगी डेढ़ टेबल स्पून ऑयल। तो कई बार है ना, लोग ऑयल में सूजी को भिगाकर फिर बनाते हैं, पर मैं इस तरह से बना रही हूँ। और इसको अभी हम मिक्स करेंगे। मोयन बहुत सोच समझ के लगाना है, क्योंकि अगर ज़्यादा मोयन हो जाएगा तो फिर तेल में जब हम इसे फ्राई करेंगे तो ये टूटेंगे। तो थोड़ा सा और डाल देती हूँ। टोटल मैंने डेढ़ टेबल स्पून ऑयल डाला है और इसको अभी हम अच्छे से मिक्स करेंगे। इस तरह से मिक्स करते जाइए तो हमें पता चल जाएगा मोयन हमारा परफेक्ट लग गया है। तो देखिए, अभी मैं इस तरह से इसको ऐसे मुट्ठी बांधूंगी तो ये मुट्ठी बन जाएगी। तो इसका मतलब मोयन परफेक्ट लग गया है। अब इसके बाद मैं डालूंगी शुगर। ये पिसी हुई शक्कर है, मार्केट में अवेलेबल है पिसी हुई शक्कर, नहीं तो आप घर पर मिक्सी में भी पीसकर शक्कर को इस तरह से तैयार कर सकते हैं। तो ये मैंने अंदाजे से शक्कर डाल दी है, एक छोटी कटोरी भर के। आप कम ज़्यादा अपने हिसाब से डाल सकते हैं, जैसा मीठा खाते हैं। अब थोड़ा थोड़ा दूध डालेंगे और इसका एक पूड़ी जैसा डो लगा लेंगे। दूध थोड़ा थोड़ा डालिए, बहुत कम दूध में ये गूंदकर आटा तैयार हो जाता है। इस बात का ध्यान रखिए, एक बार गीला हो गया तो फिर संभालना बहुत मुश्किल हो जाएगा। तो इस तरह से थोड़ा थोड़ा मैं दूध डालती गई और मैंने इस तरह से एक आटा तैयार कर लिया पूड़ी के समान। ना ज़्यादा कड़क है ना ज़्यादा सॉफ्ट है, सेमी सॉफ्ट डो लगाया है। और इसको अभी हम हल्का सा तेल लगाकर एक सा कर लेते हैं इस तरह से। और इसको अभी हमें रेस्ट देना पड़ेगा, तो मैं इसे आठ से दस मिनट के लिए ढककर रख दूंगी इस आटे को। तो इसमें क्या है, सूजी फूल जाएगी, थोड़ा सा ये और हार्ड हो जाएगा अभी। तो देखिए, मैंने आठ से दस मिनट तक इसको ढककर रख दिया था और इसके बाद में देखिए मैंने खोलकर देखा है, हल्का सा हार्ड हुआ है, बहुत ज़्यादा नहीं। और इसको अभी मैं फोल्ड कर लेती हूँ। तो चलिए अभी एक रोलिंग बोर्ड ले लेते हैं, उसमें मैं लूँगी थोड़ा सा आटा और इस तरह से जस्ट इसको टू पोर्शन में डिवाइड करेंगे और इस तरह से इसका एक पतला सा लंबा सा लॉग बना लेंगे इस तरह से।
इसमें ऑयल वगैरह लगाने की कुछ भी ज़रूरत नहीं है, बहुत इजीली आप इसको बेल सकते हैं। तो देखिए, और अब हमें चाकू से इसके छोटे छोटे टुकड़े काट लेना है। जितने बड़े Kalkal आप बनाना चाहें उतने बड़े, छोटे से छोटे भी बना सकते हैं और बड़े भी बना सकते हैं। तो इस तरह से आप इसको कट कर लीजिए। तो ये सब कट गए हैं, इसको मैं रखूँगी साइड में और मैं आपको बताती हूँ Kalkal किस तरह से बनाया जाता है। एक फॉर्क ले लीजिए, या आपके पास कोई नई कंघी है तो कंघी में भी दबा दबा के इसको बनाया जा सकता है, नहीं है तो आप फॉर्क लेकर भी इसको बना सकते हैं। तो जो फॉर्क का पीछे वाला हिस्सा रहता है ना, उसमें आपको इस तरह से प्रेस करना है और इस तरह से गोल घुमाते हुए इसको उठा लेना है। देखिए आ गया होगा आपको समझ में। फॉर्क का जो पीछे वाला हिस्सा है, फॉर्क को उल्टा कर लीजिए और उसमें इसको दबाते हुए जितना बड़ा फॉर्क है आगे का उधर तक इसको दबाते हुए ले जाना है इस तरह से, और इसको अभी गोल राउंड में घुमा देना है हल्के हाथ से। तो ये Kalkal इस तरह से बनाए जाते हैं। तो अभी तो ये छोटे छोटे लग रहे हैं, सीखने के बाद ये फूल के बहुत बड़े बड़े हो जाते हैं। और छोटे बनाना है तो छोटा फॉर्क ले लीजिए, या आपके पास कोई निशान वाली चीज़ है तो वो लेकर भी बना सकते हैं। तो एक मैं इस तरह से गोला बनाकर भी बता देती हूँ। इस तरह से गोल बना लीजिए और इस तरह से फॉर्क के ऊपर रख दीजिए। ये देखिए, चूँकि हमने इसको बिना अंडे के बनाया है तो ये एक महीने तक ख़राब नहीं होगा, आप इसे वन मंथ तक रख के खा सकते हैं। जो ट्रेडिशनली गोवा में बनाया जाता है वो तो अंडे का बनाया जाता है और उसमें नारियल का दूध यूज़ किया जाता है उसको आटे को गूंदने के लिए। तो बहुत डिफरेंट रेसिपी रहती है, मैं आपको सिंपल वे में ये बता देती हूँ। अब मैंने गैस ऑन कर कर कढ़ाई रख ली है, ज़्यादा सा ऑयल मैंने गरम कर लिया है। ये जो Kalkal है ये स्लो पे सेके जाएंगे, अगर आप हाई पे सेकेंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो देखिए इनको बहुत हल्के हाथ से चलाना है, नहीं तो आपने इतनी मेहनत से जो डिज़ाइन बनाया है वो ख़राब हो जाएगा। तो जब ये सीख जाएं हल्के से गुलाबी, तब इसको पलटना है और इसको गोल्डन ब्राउन होने तक हमको सेकना है। तो कई लोग इसमें कलर डालकर भी अलग अलग कलर में बनाते हैं। तो देखिए जब एक तरफ से ये अच्छे से सीख जाएंगे तो हल्के हाथों से इसको पलट देंगे। देखिए मैंने बोला था ना कि ये फूल जाएंगे बनाने के बाद में, तो देखिए फूल गए हैं इस तरह से।
और मतलब ये कुकीज़ के तरह ही होते हैं, जैसे कुकीज़ होती है ना, बिस्किट्स, बस वैसे ही होते हैं ये। तो देखिए अभी ये अच्छे से सिक गए हैं। अब मैं आपको एक दो निकाल के दिखा देती हूँ। और इस तरह से मैं सारे Kalkal को बाहर निकाल लूँगी। तो चलिए अभी मैं इसको निकाल लेती हूँ। ये देखिए मैंने निकाल लिए हैं और मैंने इसको ठंडे कर लिए हैं। तो चलिए अब एक प्लेट में सर्व करके बताते हैं। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो मैं इसको एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। ठंडे कर लिए थे मैंने इसको, और ठंडे करने के बाद ही हमको एयर टाइट कंटेनर में भर के रखना है, तो फिर ये वन मंथ तक चलते हैं, ख़राब बिल्कुल भी नहीं होते। मतलब एक अच्छी खासी स्वीट है आपके पास, जब भी मन करे आपको तो आप खा सकते हैं। और क्रिसमस पे बनाइए, लोगों को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए भी ज़रूरत पड़ती है। तो देख लीजिए मैंने सब इसमें लगा दिया है, जितने आए प्लेट में एक उठाकर दिखाती हूँ आपको। बहुत टेस्टी खुसखुसे बने हैं ये। और इस तरह से ये देखिए, बहुत ही, ये देखिए झट से टूट गया और बहुत ही अच्छे से सिक गए हैं। मैंने अच्छा स्लो पे सेका था इनको। ये देखिए बहुत अच्छे से सिक गए हैं ये। तो मेरे कहने पर ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करके देखिए, अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। कैसी लगी रेसिपी comment करके बताइए। तो अब मैं आपसे मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में अपनी एक नई रेसिपी के साथ। Thank you so much.